अग्या आपके अज बात करते हैं अपने उस लेक्चर के बारे में जिसका हमने पिछले लेक्चर में तश्क्रा किया था कि डेप्री सेशन को सॉल्व करने के लिए हमने दो मैथड जो हैं वो अपलाई करने हैं पिछले मेथड दर हमने यह किया था कि हमने एक कूस्ट होगा जिस्में डेप्री सेशन की वैल्यू हर साल कम होती चला तो अब ये देखते हैं, इसको नोट का लीजिएगे अपनी नोट बुक पे ताके आपको जब कुछ सॉल्ब करना हो तो फिर प्रॉबम ना लोगुग। तो इलुस्टरिशन में बात करने हैं, सजाद क्रेटर परचेज आ मशीन फार 40,000 रुपीज on 1st January 2015, they decided to depreciate it at the rate of 10% per annan on diminishing balance methods. है इसके तरह हमें यह पता लग गया कि हमने वो मशीन फर्स जन्वें 2015 को पच्छेस की और कितने की पच्छेस थी कि कि हमें यह पता लग गया कि हमारा रेट ऑफ डैपनिसेशन क्या है और हम यह पता लग गया कि हमारा जो मैंठोड़ को फॉर्ड करने का वहोगा डिमिंशिक बैलंस ना थर्ट तो हम हर साल जूहीं साल पर अताम होगा या जी कि 31 दिसमबर आएगा तो हम डैपनिसेशन की त क्रूटर आप मिश्लि के लिक्षर के अंदर बात कि कि ती कि आप ने जोनसा की से परशेस करना है तो अशेट का अकाउंट बनाना है तो जब हम मशीन परचेस करेंगे तो हमने जनर्ल एकरिशन की क्या पास करनी थी जी, जी, machine account to cash account, क्योंकि ये goods नहीं है, ये effort है, तो effort जो भी होंगे हम भाई में purchase करेंगे, तो machine account to cash account और इसमें जब हम machine account के इंदर उसकी putting करेंगे, तो machine debit है, तो debit fact के लिखेंगे किस वज़ा से, to cash, to cash account, और ये कब खरीदी जी हमने, कि अब हमने कितने की ख्रीदी थी फॉर्टी थाउदन देव से जी अब पहला साल जो है उसका एंड हो रहा है तो थर्टीफ दिसंबर में हम आगे हैं तो थो थाउजन फिर्टीफ दिसंबर कि मम ट्रगानी है तो आपको पहले भी इस बात को जाप ब्रहा कि चार्ज करनी है तो उसके एंटरी कि आपास नहीं है डेपरिसेशन अकाउंट तो मशीन अकाउंट अब मशीन करण अब तो इसलिए हम इसको करेंद शाय से लेखेंगे किस वज़े से बात है तो इधर लिक् बताया गया है 10% तो 40,000 की अगर आपके पास वह मशीन जी तो 40,000 का 10% आपने कैसे निकालना था 40,000 multiplied 10 divided by 100 तो यह 4,000 depreciation की amount बने तो हम depreciation में 4,000 लिखते हैं अब हम balance करते हैं कि इस तरह आम बैचे balance की जाते हैं इसको भी balance की जाएगा जोन से fight बड़ी होती है उस fight का total मीचे आता है तो इधर 40,000 है तो इधर हमें balance करने के लिए 40,000 हम यहां पर 35,000 36,000 rupees लिखने पड़े अब हमने scale यहां पर लिखना है by balance अब यही balance जो है हम next year 2016 जन फर्स जनवरी में आ जाएंगे तो हम वही balance दोबार लेंगे जो आप मशीन की बकाया की मत रह गई है वो है 36,000 अब 36,000 के ऊपर होने depreciation चार्ज करनी है क्योंकि 2016 का end हो रहा है तो 2016, 31st December तो आप जो depreciation चार्ज करनी है फिर हमने वही इंट्रिक पास करनी है जो आप जो depreciation लगानी है 10% वह की इस पैल्स पर लगानी है जो रिमेंग बैलंस बच गया है इस 36,000 के उपर depreciation लगाएगी तो 36,000 के उपर अगर हम 10% depreciation लगाएगे तो वह कितने बालेगी 3600 अब फिर हम balance करतेंगे तो इसी देर को जो balance के जाएगे तो white balance carry down अब दोनों काईड़ों में डापर फिर बढ़ी है 36,000 है तो इधर हमें कितना balance इतना बढ़ेगा कि हमारा जो है वो 36,000 balance आजाए तो calculator की मतल लेंगे हम अब 36,000 इसे माइनस करतेंगे 3600 तो 32,400 आप बेंगे तो दोनों साइड़ों पर 36,000 की amount आजाएगी अब आप अपने 2017 के इंदर आ रहे हैं जो कि हम इस को चल के पिर लास्ट यह रहा है तो फर्स्ट जनुवरी हम लिखेंगे अब हम फिर बात करेंगे वही 35,000 दिसम्बर 2017 और फिर वही इंदर पास कि जाएगी आप अपने वह इस बैलन्स के ओपर लगाने तो बगाया क्या इसकी इसकी तुछ गई है एसकी थर्टी तूज़न फोर हंड़ड तो इसकी ओपर टैन्परसंट चांच की जाएगी तो वह बनेगी अब बैलन्स करेंगे तो बाइट बैलन्स करेंगे तो बैलन्स करेंगे हम तुबार करेंगे क्ल्कुलेटर में हम क्या करेंगे जी के हम 32,400 में से माइनस कर देंगे 3040 तो 29,160 हमाना बैलन्स आएगा तो दोनों सब्सक्राइब 35,22,400 तो बैलन्स हो जाएगा यह तो स्टुटन को कुस्टन था जिसमें हमने एक मशीन खरीदी और मशीन के अंदर हमने 10% डैप्रिसेशन चार्ज की और 10% डैप्रिसेशन चार्ज करने के बाद हमने उसके अंदर जो मैथड यूज किया वह था चैन बेस मैथड भी कहते ह हमें है इसको दुमस्टिंग मेथर्ज कहते हैं को किस यस घृजिंग गाया इसको डियाने हम से अंदर के खाने चार्ज को equilibrium 37605 तो रह्यां हो अगानीom नगानी तो अब हम 2,070 के तरा जाएगे तो बैलंस हमारा जो मशीन का पच गया था वो था 32,400 तो अब डैपनी से ची तो लगाए जाएगी वो 32,400 के उपर चार्च की जाएगी वो कितने बने थी किसे 3,240 बैलंस कर दिया 29,160 इस में कि आफ्टर 3 येर्स आपके पास उस मशीन की जो अब रिमेनिंग वैल्यू है वो है 29,160 तो आप इस कॉस्टन को नोट कर लें और इसी तरह की इलिस्टेशन जो है वो आप खुद से भी एक्सॉल्व कर सकते हैं मिए लेकिन वूह पर हम मशीन जो है वो सकता है एक मशीन पहले से चल रही है और दर्मयान वे इस साल के कोई दूस्यम प्रचेशे कर लेगाए यानि कि अडिशनल मशीन प्रचेशे कर लेगाए और उसको कैसे सॉल्व करना है और अगर एक मशीन जो हमें 2,2,3,4 साद इस् करना हैं और इसी टॉपिक के दर हम यह भी देखेंगे कि अगर हमें कॉस्टिन के अंदर रेट आफ डैप्रिसेशन नहीं दिया जाता हमें अफ़ डैप्रिसेशन भी नहीं बताया जाएगा तो फिर हमें कैसे तो इन कुस्टिन के आंसर देखने के लिए आप हमारी नेक्स व